नमस्ते अभिवादान आपका इनोसेंट इनिवेस्टर के इस नए वीडियो में दोस्तों कल का ट्रेड लिस्ट होने जा रहा है ग्रे मार्केट प्रेमियम धोस्त हो चुका है जी हाँ ग्रे मार्केट प्रेमियम बहुत बुरी तरीके से पिटा है इस स्टॉक का यहाँ पर 16- 78% का प्रेमियम अभी के सिनारियों में आ रहा है अब यह 78% का प्रेमियम जब लिस्टिंग होगी उसके बाद बचा रह पाएगा सबसे बड़ा सवाल इसी पर है क्योंकि जितने भी आई-प्यों रिसन डेज में लिस्ट हुए है वहाँ पर एक बड़ी प्रॉफिट बुक के लिए तो हमारे लिए जो सिनारियो है वो थोड़ा सा नेगटिव साइड ही आ रहा है सबको स्ट्राटेजी बताएंगे लेकिन यहाँ पर आपको जो बेस्ट काम करना है वो यह कि क्या अगर आपने जो सेयर खरीदा है अगर लिस्टिंग गेन के लिए लिया है तब तो म करना उने डाउत यह काट्रेड वाला बिजनेस है यह ल्यंग रन में सस्टेन करने वाला बिजनेस है लेकिन जिस तरीके से और यह कंपने भी आ हlee है यहाँ अपने हिसाब से सिच्वेशन को टैकल करती है पुरानी वैसको लेकर के तो वहाँ पर काट्रेड जो है उतनी मुझे ये कंपनी पसंद है क्या मैं इसको इसको बहुत लंब समय क्कार सकता हो नहीं कि या मैं इसको B काटगरी में रख़्ूंगा जहां जहां जrickू को कि कालीटी अच्छी है और मतलब अगर अगर घिरावत पे खरीदा तो बहुत कम čांसे से कि खुआ हम को फसा या खुद अपनी यह कैटेगरी जरूर बनाईएगा तो लिश्टिंग के हिसाब से कुछ खास संकेत है नहीं IPOs ने जिस तरीके से पब्लिक से पैसा लूटने की कोसिस किये है उसी का खाम्याजा भूगत रही है क्यों कि जब लोगों को लगता है या बड़े प्लेर्स को लगता है चलो भाई यहां पर पैसा फ्री में कमा लेंगे तो लोग इतने महंगे महंगे IPOs लेकर आते हैं उनका वैलिवेशन मतलब एकदम पचिता नहीं है डाइजस्ट नहीं होता है और वही सिनारियो हो रहे है आजकल और इसी कारण बाजार उनको सम्मान नहीं दे रही है ग्लोबल मार्केट से भी अच्छे संकेत नहीं है इसलिए अगर आपको यहां पर यह अपने लिस्टिंग प्राइस के आसपास मिलता है तो आप स्टॉप लॉस करके वहां पर ट्रेड ले सकते हो अधर्वाइज आप अवाइड भी कर दोगे चलेगा जिनको लॉट मिला वह क्या कर सकते हैं क्या यह लॉट कर सकते हैं मेरे हिसाब से इस से बेटर आपको ट्रेड मिल जाएंगे भारतिय बाजारों में यहां पर रिस्क रिवाड रेशियो उतना ज्यादा फेवरेवल है नहीं तो आप अवाइड करोगे ज्यादा बेटर है अब लिस्टिंग आपको पता है जिनके डिमैट में शेयर नहीं आया होगा वह सुभए आज आएगा एक और चीज़ आद रखेगा MIS और काम नहीं करता है तो आपको CNC और लगाना पड़ेगा और दिन महीं अपनी position काट लिजएगा जो मैं strategy बता रहा हूँ वह एक घंटे 20 मिनट यानि कि कि इतने 12 Candles यहां की, और 4 Candles यहां की 16 Candles आपको Trade अवएड करना है उसके बाद 3 मिनट की 3 Candles अपको Trade लेना है यानि कि नीचे लिंक है, आप वहां से जाकर चेक कर सकते हो, सुबाई ये डेटा थोड़ा सा चेंज हो सकता है, देखते हैं, ग्लोबल मार्केट में थोड़ी सी रिकवरी आई है, जो एजेक्स नेफ्टी हमको 300 नीचे दिख रही थी, वो 200 हुई, पौने 200 हुई, इस वक्त मात्र 1500 न करना ही प्रफर करें, और जो लोग long term के लिए लिये हैं, उनके पास नीचे average करने की समता होनी चाहिए, याद रखिएगा, long term के लिए इतना गडबर नहीं है यहाँ पर, गडबरी नहीं है, बस आपके पास समय होना चाहिए, ठीक, तरीके है मैंने आपको बता दिए, इसम धिर्टे नमस्कार